हेलो एवरीवन वेलकम यू आल ओन आवर यूट्यूब चैनल एड्यू इंडियन फ्रेंट्स मैं स्रातिकोशिक आज आपके लिए कुछ नए क्रेशन लाई हूँ के 2017 के मौनिंग सेशन से तो यहाँ पर क्रेशन है हमारे सिंग्नल सिस्टम से रिलेटेड क्रेशन है तो यहाँ देख लेते हैं Consider the following statement for continuous time linear time invariant system यहाँ पर continuous time linear time invariant system से रिलेटेड कुछ दो statement हमें यहाँ given है और हमें यहाँ बताना है कि इन statement में से हमारा कौन सा true है और कौन सा false है तो उसके हिसाब से हमें यहाँ पर option चोज़ करना होगा तो चलिए friends यहाँ पर हम first statement को देख लेते हैं यहाँ कहा है यहाँ पर अगर हमारा कहा है कि हमारा कोई भी ऐसा BIBO stable system नहीं है जिसका पोल हमारा right half में लाई कर रहा हो right half complex plane में लाई करता हो तो friends देख लेते हैं यहाँ पर जो हमने solution दिया है तो वहाँ पर किस तरह से हमने यहाँ इसको explain किया है यहाँ अगर हम causal system की बात करें कि causal system में अगर हमारा कोई pole है system का right half plane में लाई कर रहा है light half complex plane में लाई कर रहा है तो तब causal system का जो हमारा ROC होगी वो right side में होगी उस poles के right side में लाई करेगी तब उस condition में जो हमारा j omega axis है वो हमारा ROC में cover नहीं होगा ROC में include नहीं होगा j omega axis उस time पर तो हमारा system unstable रहेगा बट यहाँ पर हम अगर anti-causal system की बात करते हैं तो anti-causal system ऐसा है कि अगर हमारा pole भी right half में लाई कर रहा है तब हमारा system stable हो सकता है क्योंकि यहाँ पर हमारा j omega axis है वो ROC में include हो रहा है यह देख रहे हैं आप यहाँ पर जो हमारी ROC है anti-causal के लिए हमारी poles के left side में लाए करेगी तो उस time पर हमारा j omega axis है वो ROC में cover हो जाएगा तो उस time पर जो हमारा system होगा stable होगा क्योंकि वहाँ पर ROC include करेगा j omega axis को तो बट जो statement first में कहा है कि ऐसा कोई BIBO system ही नहीं है जब हमारा pole right half में lie करा हो पर friends हमारा anti-causal system ऐसा है कि जब हमारा pole right side में भी lie कर रहा है तब भी system हमारा stable होगा तो अब हम कह सकते हैं कि हमारा statement first है वो हमारा true नहीं है अब second statement को check करते हैं यहाँ पर कहा है there is no causal and BIBO stable system with pole in right half of complex plane यहाँ पर इसको हम इस तरह से समझेंगे यहाँ कहा है कि जो हमारा अगर right half में हमारा कोई pole lie कर रहे हैं तब उस time पर हमारा कोई भी ऐसा system नहीं है causal system के लिए अगर हमारा system causal है तब हमारा जो j omega j omega जो axis है वो हमारा ROC में cover नहीं होगा क्योंकि causal system के लिए जो हमारी ROC होगी poles के right side में लाई करेगी उस condition में जो हमारा यह ROC है यह हमारा j omega axis को cover नहीं कर रहा है तो उस time पर जो हमारा system होगा unstable होगा तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि कोई भी हमारा ऐसा causal और stable system नहीं है stable और causal दोनों नहीं है जब हमारा poles right half में lie कर रहा हो यहां कहा है कि there is no causal and BIBO stable system कि वो हमारा causal system भी हो अगर causal system है तब हमारा वो BIBO stable नहीं होगा अगर हमारे poles right half में lie कर रहे हैं यही मैंने बताया आपको कि अगर हमारा system causal है और poles right half में lie कर रहे हैं तब हमारी ROC होगी poles के right side में तो उस condition में हमारा जो j omega axis है वो ROC में cover नहीं होगा उस time पर system हम कहेंगे कि हमारा system unstable है तो इस तरह से हमारा जो statement second है वो true हो जाता है तो यहां पर हमारा option D correct answer होगा क्योंकि statement second true है और statement first हमारा not true है तो अब यह question हमने देखा ROC signal system का question था अब यहां पर second question भी हमारा signal system से है इसमें देख लेते हैं क्या कहा है consider a single input, single output discrete time system with xn as an input and yn as an output where the two are related as यहां पर input xn और output yn इस तरह से related है इस तरह से कुछ उनका यहां पर connection दिया है कि हमारा input है जब हमारा n 0 to 10 है तब हमारा input है n xn और otherwise हमारा sorry यहां पर हमारा output होगा n 0 to 10 के लिए n xn और इसके अलग होगा अलग range में मतलब less than 0 और greater than 10 के लिए हमारा output होगा xn minus xn minus 1 तो इस में हमें बताना है which one of the following statement is true about the system अगर इस तरह का हमारा system है तो वो हमारा causal system होगा stable system होगा तो यह हमें check करना है यापर statement हम देख लिएंगे बाद में पहले हम check करते हैं इसको हमें system दिख दिया है यह कि हमारा yn होगा n xn 0 to 10 के लिए और less than 0 और greater than 10 के लिए हमारा होगा xn minus xn minus 1 तो हम पहले इस reason में check करते हैं 0 to 10 के लिए हमारा xn bounded है मतलब input हमारा bounded है input bounded है और 0 to 10 जब है n की value तो yn हमारा n xn मिल रहा है n हमारा 0 to 10 एक finite value है तब हमारा जो output भी एक finite value होगा क्योंकि वो हमारा n और xn पर depend कर रहा है ठीक है तो तब हम कह सकते हैं कि हमारा system bounded input bounded output means stable system होगा और जो हमारा yn है present value depend कर रहा है present value पर यहाँ पर हमारा यह xn है मतलब n अगर 0 है तो हमें y0 मिलेगा n1 है तो y1 मिलेगा यहाँ पर x2 अगर हम ले रहे हैं यहाँ x2 होगा तो y2 मिलेगा मतलब यहाँ पर हमें जो हमारा yn है xn की present value पर depend कर रहा है तो उस condition में हम इसको बोलेंगे causal क्योंकि causal system होता है कि जो हमारा output है present और past value पर depend करता है ठीक है तो 0 to 10 के लिए तो हमारा system causal और stable दोनों होगा अब next इस के लिए देख लेते हैं जब हमारा n की value less than 0 and greater than 10 होगी तब हमारा output होगा xn minus xn minus 1 तब हम कह सकते हैं n हमारा tends to infinity है क्योंकि यहाँ पर भी minus infinity जा रहा है और n greater than 10 पर भी हमारा n infinity जा रहा है n tends to infinity है तब भी हमारा जो xn minus xn minus 1 है मतलब जो output है हमारा एक finite value मिलेगा ठीक है कि उसका जो input xn है और xn minus 1 है तो इसकी हमें कुछ finite value मिलेगी तो हम कह सकते हैं कि हमें जो yn हमें एक finite value मिल रहा है तो हमारा system एक stable system होगा और यहाँ पर जो yn है हमारा x input की present and past value पर depend कर रहा है क्योंकि xn हमारा यहाँ पर present value है तो यहाँ पर जो हमारा x जो yn है output है हमारा present और past value पर depend कर रहा है input की तो यहाँ पर इस region में भी हमारा system causal रहेगा तो यहाँ पर हमारा system 0 to 10 में भी stable and causal था और इस region में भी हमारा system stable and causal है तो हमारा overall system causal and stable होगा तो यहाँ पर हमारा option A correct हो जाएगा It is a causal and stable system तो option A हमारा यहाँ पर correct answer होगा तो इसी तरह से हमने questions किये अब next lecture में मिलते हैं कुछ नए questions के साथ ओके friends thank you, have a nice day bye bye